2014 से एक सवाल आम हो गया था, हर आदमी के जुबान पे होता था कि अच्छे दिन कहाँ हैं और अच्छे दिन कब आएंगे, अच्छे दिन कैसे आएंगे। और आज हम बात करेंगे अच्छे दिन पे। नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। बात करेंगे अच्छे दिन की, बात करेंगे बीजेपी सरकार के तोहफों की। 2019 चुनाव से पहले एनडीए सरकार ने तोहफे की जो झड़ी है वो लगा दी है ग्रामीणों के ऊपर, किसानों के ऊपर और कमज़ोरों के ऊपर। हम बात कर रहे हैं एनडीए सरकार की बुधवार की कैबिनेट की बैठक हुई। कैबिनेट की बैठक में केंद्र सरकार ने दो लाख साठ हज़ार ग्रामीण डाक सेवकों के लिए अपना खजाना खोला है। इस खजाने में उन्होंने दो लाख साठ हज़ार ग्रामीण से डाक सेवक जो हैं उनकी सैलरी बढ़ाई है और ये बढ़ोतरी तकरीबन छप्पन प्रतिशत यानी कि डबल से भी ज़्यादा की गई है। डाक जो ग्रामीण डाक सेवक हैं उनकी सैलरी में इजाफा किया गया है। साथ ही उन्हें एक जनवरी 2016 से एरियर भी दिया जाएगा, यानी कि जो छप्पन प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है उस हिसाब से उन्हें एक जनवरी 2016 से सैलरी दी जाएगी। इसके साथ ही चीनी व्यापार के लिए भी किसान ने अपना पिटारा खोला है और तकरीबन आठ हज़ार करोड़ रुपए का जो पूरा बजट था वो चीनी उद्योग के लिए सरकार ने दिया है। और साथ ही सरकार ने 30 लाख टन बर्फ़ के स्टॉक जो हैं शुगर मिलों में बनाने की बात की है, जिसके लिए 1175 करोड़ रुपए का जो है अनुदान देने की बात सरकार कह रही है, मदद करने का प्रावधान सरकार ने रखा है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो सरकार ने गरीबों के लिए भी अपना पिटारा खोला है और सरकार ने कहा कि बीमार जो पीएसयू की सरफेस ज़मीन है उसका इस्तेमाल गरीबों का घर बनाने के लिए किया जाएगा, वहाँ घर बनाए बनाए जाएंगे और गरीबों को दिए जाएंगे। उसके साथ ही इलाहाबाद के फाफामऊ में सिक्स लेन जो है पुल बनाने की बात कही है। कैबिनेट की बैठक में जो बिल था वो पास किया है, प्रस्ताव को पारित किया सरकार ने, जिसमें तकरीबन 1948 करोड़ रुपए का लागत आएगा। यानी कहीं ना कहीं 2019 से पहले मोदी सरकार, एनडीए सरकार ने अच्छे दिन देने की जो बात 2014 में कही थी, शायद 2018 में आते आते उसको पूरा करने की कोशिश की है, या फिर चुनाव से पहले यूँ कहें कि जनता को लुभाने की कोशिश की है। इन बजट को दे के को, कोशिश की है गरीबों को साधने की कोशिश की है, अपने अच्छे दिन के वादे को पूरा करने की। देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरें हम आपको सोशल मीडिया के जरिए पहुंचाते रहते हैं, फेसबुक और ट्विटर के जरिए पहुंचाते रहते हैं। हमारा ये वीडियो अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।